Hello everyone, welcome again So, आज की वीडियो में भी हमें एक बहुत साथ important topic पढ़ने वाले है Modern History का Arrival of European Company इस topic से भी आपके exam में question देखने को मिलता है और जितने भी important points हैं जो आपके exam point of view से important है और previous year जो questions पूछे का हैं उसे आज हम cover करने वाले हैं यह वीडियो आपको बहुत जादा ध्यान से देखना है इसमें समझने वाली चीज़ें जाता हैं क्योंकि इसमें बहुत सारी dates हैं जो आपको बार-बार repeat करके याद रखने पढ़ेंगी भारत में उस ताम दौर चल रहा था समुद्री मार्क को दूंटे दूंटे वह अमेरिका पहुंच जाता तो जिसे कहा जाता है कि अमेरिका कि किसने की कॉलम्बो एंद वास को डिगामा आते हैं जो पूर्टगाल से रिलेटेड थे उन्होंने इसमें हम पढ़ते हैं मेली पूर्टगाली डच अंग्रेज डैनेस फ्रांसिसी एंड स्विडिश ओके में जहां से आपका क्वेशन बनता है वह बनता है पूर्टगालियों से डच से अंग्रेज से और देखिए डैनिश और स्विडिश को आपको इसको ज्यादा ध्यान ने रखना है बस इसमें इतना याद रखना है कि सबसे लास में कौन आ था तो स्विडिश आयते ठीक है सो देखें जो एर्राइवल है कंपनी यानि की अंग्रेज या आप इसे बिटिश कहिए शोला सॉमें ओके और यहां पर आपको एक बात याद रखनी है बहुत जादा कंफ्यूजन रहती है कि पहले डच आये थे कि पहले अंग्रेज आये थे बट डचों ने सबसे पहले टेट करने के लिए वह निकल आए तो डैनिश और जो स्विडिस इनके बारे में हम जादा नहीं पढ़ते हैं यहां से आपको ज्यादा क्वेशन नहीं बनता है स्विडिश का बस आपको इतना याद रखने कि यह सबसे लास में आए थे और यहां पर डी को ग्रीन से इसलिए कर रखा है क्योंकि यहां सबसे पहले कौन आयते पुर्ट गाली तो देखिए इनकी जो डेट्स है वह आपको बार बार बोली है तो आपको आपको याद हो जाएगा सबसे जादा फेमस है इस इंडिया कंपनी जो हमें यादी रहती है ठीक है पॉर्टिक यह बहुत इंपॉर्टेंट है आपको 1595 या 1596 दोनों ठीक है और आपको याद दखना है फ्रेंच का 1664 1598 1595 1600 1616 1664 इसकी देट इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है बट अगर सिरीज में लगाने का क्वेश्चन आ जाता है आपके एक्जाम में तो आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए तो यह हमने पढ़ा कि अराइवल ओफ यूरोपियन कंपनी की कौन सी पहली आई ओके अब हम देखेंगे कि जब यह इंडिया में टेट करने के लिए आई तो इसने अपनी कंपनी कब-कब इनकी कंपनियों का फांडेशन हुआ था ठीक है तो सबसे पहले देखिए पॉर्टिक्यों यानि ऐड़न उसमें क्या था डच आगे थे बिटिश बीचे थे बट आप जोंपनी का फॉंडेशन होता है उसमें जो बिटिश थी वह पहले आ जाती है और जो द्सटी वह सेकिन धार्ड नमर पर आ जाती है ठीक है तो यह वह देट काफी मिलती ज्छूती जूलती है उसी से तो 4098 बिटिज 1600 और डच 1602 और फ्रांस 1664 ओके सु देखिए पॉर्टी की उसका तो आपको बहुत अच्छे से याद रखना है 4098 बिटेज का यह भी फेमस है बहुत जादा 1600 डच का तो डच का हो देखो हम ऐसे बोलते ना पंजाबी में दस दो दस दो तो तो 1602 अब फ्रांस का देखिए आपको याद 1964 में इन्होंने अपनी कंपने का फांडेशन कर लिया था ठीक है अब देखें यह तो इनका कंपनी जो था वो फांड हो गई ती फांडेशन इसकी हो गई ती नीव इसकी रख दी गई थी अब यह होता है कि इन्होंने अपना कोचिन कोच से समझ में आ रहे हैं जिसे कि ख्रेइन वगए रहे में कोच होते हैं कोच कितने हैं तो फॉर्टी नैंटी एट एंड फंद्रासो थीन धियां रखने आपको फिर बिटिश ने शोला सौ में अपनी कमपनी का नीव रखा था और इसके बाद इन्होंने अपनी पह इतना आपको यहां पर याद रखना है कि बिटिश ने अपना जो फॉर्स टेट सेंटर बनाया था वो सूरत में बनाया था 1608 में ठीके यहां पर आच साल बाद ज्यां रखने आपको और 1602 में डैश ने अपनी कमपनी की नीव रखी थी उसके बाद फॉर्स टेट सेंटर मशली पत्नम 1605 में 2 में और 5 में ठीके तीन साल बाद फिर 1664 में फ्रांस ने अपनी कमपनी का नीव रखा थो पहला फ्रेट सेंटर बनाया था 1668 में सूरत में 4 साल बाद ठीके तो दोनों को रिलेट करके आपस में आपको याद रखना है 1503 1608 1605 और 1668 ठीके बहुत इंपो सबसे पहले कौन आयता वास को डिगामा आयते हो 1498 में और इसे अभी हमने आगे पर लिया तो इन्होंने डिस्कवरी की थी न्यू सी रूट टो इंडिया यहने की नए समुद्री मार्क इन्होंने खोच की थी किसने की थी वास को डिगामा ने 1498 में बहुत अच्छे से आय differences फिर्ट को इंडिय को को किसे किती हिंटी याद रखने अपको इबन मासल होगे और दिखे तब्सक्राइब से से बाइस इन्हीं को सी रूट तने श्कर की था अवर निनका परricka पूरा रूट था पर रूट था एफरिका से लेके इंडिया के मालाबार कोस तक तो इसको इस पूरे रूट का जो नाम दिया गया वो क्या का गया ऐफरिका का Cape of good hope क्या का गया Cape of good hope ठीक है यह बात भी आपको ध्यान रखनी हैथ यहां पाप देख सकते हैं कि एफरिका से चले पूर्ट गाल जो आपने पहले भी पढ़ा होगा फ्रांसिसो डी अलमीटा जो थे फर्स्ट पॉर्स्ट वासराय थे पोर्तगालियों के पहले यह वारसराय थे जो गवर्नर भी थे इंदिया में थीक है तो यह बात आपको ध्यान रिकने हैं अगर आपसे पूछा जाता है कि first Portuguese Viceray कौन थे and governor in India तो आपको धियान रखना है Francisco da Almeida तो दो लोग को नाम आपको याद रखना है एक तो Almeida का और दूसरा Albuquerd का ठीक है तो first Portuguese Viceray and governor in India 1505 AD में कौन था Francisco da Almeida और यह लेके आया था Blue Water Policy जिससे Exponent of Policy of Calm Water भी कहा गया यानि कि Blue Water Policy शांत जल्की नीती का प्रतिपादक कहा जाता है किसको Almeida को तो देखे आकर यह Blue Water Policy थी क्या ओके तो देखे जो Portuguese थे ना तो इनका एक तरीके से सपना था कि हिंद महासागर जो Indian Ocean है उसका जो पूरा एरिया है वो पूरी तरह से इनके जहाजों के कबजे में हो जाए और उस एरिया से होने वाला trade उनके कंट्रोल में हो जाए जिससे क्या होगा इनका जादा मुनाफ़ा होगा जादे इनको प्रॉफिट मिलेगा ओके सो यह थी इनकी Blue Water Policy और पूरा देखा जाए तो इनडिया मैं तो इसभी आपने पालब को इंडिया में है तो इससने बुक कर लिए प्रॉटियोजहर को इंडिया में पूरी तरिक है तो ध्यान रखने आपकर उनीके गिस prophetis il इंडिया इस अल्बोकर राइट दा बिल्दर ऑफ फॉर्स्ट यूरोपियन एंड पॉर्टिक्यूस फोर्ट इंडिया इन फिफ्टीन हंडेट थ्री अब इसी ने सबसे पहले पॉर्टिक्यूस फोर्ट कोचिन में स्टाब्रिश कहा जो भी हमने पीछे पड़ा फिफ्टीन मैन्वाल ठीक है पंदरा सो दस में देखिए इसने कैप्चर किया गोवा को फ्रम यूसुफ आदल्शा जो उस्टेम रूलर था बीजापुर का बहुत इंपॉर्टेंट है यहां से आपका क्वेशन पूचा गया है एक्जैम में कि 1510 AD में किसने गोवा को कैप्चर किया थ ठीक है तो आई होप यहां पर आपको क्लियर हो गया और यह सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ना आपको बहुत अच्छे से याद रितने हैं तो नेक्स अब हम पढ़ने वाले हैं डच के बारे में सो देखिए जब इंडिया आयते तो इनके आने का टाइम पिरेंट मना ठीक है जो बेडरा कहां पे हैं बेंगौल में बैडरा वेति के बीच में होता है यह तो देखिए हुआ क्या था कि जितनी भी ब्रिटिश आर्मी थी जो अधर कंपनीश थी उनको एल्मिनेट करने में लगी थी कि बस हमारा ही राज होगा और किसी का राज होगा किसी का रा इनका पूरी तरीके से इंडिया पे तो बिटिश आर्मी ने डच आर्मी से भी वॉर किया और उस वार का नाम क्या है बैटल आफ बेत रहा और इसके बाद से चुंफ एक्टिविटी ती इंडिया में वो भी पूरी तरीके से खत्म हो जाती है थीके यह जो बैटल हुआ था 1759 A.D. में हुआ था ध्यान रखना है आपको बहुत इंपोर्टेंट है बैटल कब हुआ था यह 1759 A.D. में ठीक है विनर कौन रहता है तो बिटिश आर्मी रहती है और आफ्टर दिस वाट डच कंप्लेटली लॉस्ट डियर एक्टिविटी इन इंडिया ओके सो याद रखना इसे यह established ही तो इससे भी आपका question बहुत बनता है क्योंकि सबसे जाधा time तक इसी ने इंडिया के उपर rule किया है तो इससे बहुत जाधा questions बनते है तो इसको आपको बहुत एच्छे से समझना है और ध्यान रखना है तो देखे यह जो इस इंडिया company है यह founded हुई थी 1599 A.D में by a group called merchant adventures in England तो इंग्लेंड में एक इसका पूरा group था जो नाम रखा गया इसका merchant adventures in England तो पहले यह East India company इसका नाम नहीं पड़ गया पहले जब इंग्लेंड में थी 1599 A.D में तो इसका नाम क्या था इस पूरे group का merchant adventures in England तो दिसंबर 16 स्व में एक charter grant किया गया Queen Elizabeth जो first थी उ 15 years तो इन्होंने यह नहीं कहा था कि सिर्फ इंडिया में जाके trade करो इन्होंने East की तरफ जाके trade करने के लिए एक charter grant किया था Queen Elizabeth first ने 1600 में कितने सालों के लिए 15 सालों के लिए और उस time जो भारत में जो Mughal Emperor थे इंडिया के वो कौन थे अकबर थे तो यहां से आपका question अकबर की जो death हो जाती है 1605 में अकबर की death कब हो जाती है 1605 AD में और उसके बाद देखे Captain Hawkins आते हैं जैसे कि पहले बोलते थे ना जैसे आज कल मैस जा रहे तो उसी तरह किसे पहले दूत हुआ करते थे तो Captain Hawkins आते हैं कहाँ पर जहांगीर के court में अब अकबर की death हो गई 1605 में ठीक है उसके बाद आता है Captain Hawkins जो इंडिया में trade करने के लिए कुछ permission लेने आता है जहांगीर के पास ठीक है तो जहांगीर के court में Captain Hawkins कब आता है 1608 में कब आता है 1608 में ठीक है तो Captain Hawkins को नहीं पता अगबर की दयद दो चुकिया तो यही सोच के आता है अगबर के नाम से एक फर्माल लेकर आता है कि उसको अगबर से मिलना है और फिर उसे पता लगते कि आप तो जहागीर का साशन है तो जहागीर के कोट में आता है 1608 में और देखे फिर आप हमें क्या important point याद रखने इस इंडिया कंपनी की foundation of the first factory जो इस इंडिया कंपनी है उसने अपनी first factory को foundation किया था सूरत में 1608 में ही ठीक है यह अभी हमने इस इंडिया कंपनी की तरफ से और उस टेम जो मुगल लुलर था उस टेम भी कौन था जहां गीर था ठीक है तो फिर 1608 में इन्होंने इस्टाब्लिश करने की कोशिश की successful नहीं हुआ बट अगर आप से question पूछा जाए कि first factory इस इंडिया कंपनी तो आपको सूरत ही तिक करना है 1608 में अगर पुछे temporary तो 1611 मसूली पट्नम में तो यह डेट्स आपको याद रखने इस इंडिया कंपने के ठीक है 1600, 1608, 1611, 1613 तो यह जो important date से आपको ध्यान रखने है तो 1611 में temporary factory बनाई मसूली पट्नम में और उस time मुगल रूलर कौन था तो जहां गीर था 1613 AD में इन्होंने अपनी first permanent factory जो थी British की वो established की पूरी तरीके से सूरत में यही जो factory थी इसी को फिर complete करवाए गया 1613 AD में first permanent factory of British was established in सूरत तो यह बात आपको ध्यान रखने है और देखिए एक और दूत आया था Sir Thomas Rowe कौन आये थे Sir Thomas Rowe आये जिन्होंने रिप्रेजेंट किया था इंग्लेंड को मुगल एंपायर में और उस time भी कौन था मुगल शाशक कौन था तो जहां गीर था और यह कब आयता तो यह भी 1615 में आये तो गभी कभी यहां से भी आपका question पूछा जाता है Captain Hawkins का जो famous है और Sir Thomas Rowe तो यह दोनों आये थे जहांगीर के कोट में ठीक है Captain Hawkins 1608 में और Sir Thomas Rowe यह आते हैं 1615 में ठीक है तो यह important point related to East India Company आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से याद रखने है अब इसने कौन-कौन से वाल लड़े थे कौन-कौन सी कंपनियों से यह आगे हम questions के थूँ कम कंपनी देश इन देश ओरियेंटल क्या नमता कंपनी देश इन देश ओरियेंटल इसको कहा गया और इसका जो इस्टैबलिश्मेंट हुआ था वो 1664 एडी में हुआ था पाउंदर कौन थे तो कॉलबट थे जो मिनिस्टर थे किंग लूइस 14 और फ्रांस के अंडर में ठीक तो आपको मेंली 1668 ही याद रखने है वैसे तो कि 1668 में इस्टाबलिश्मेंट हुआ था फ्रेंच ट्रेडिंग फेक्टरी का सूरत में ठीके तो अभी हमने इसको पहले भी बढ़ा था फ्रेंच का और इस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटेश का दोनों का ही जो फ्रेंडिंग सेंटर है वो कहा पे था सूरत में ठीके और देखिए 1669 nad में मसूली पतनम सेंड़् फ्रेंच कोर्थी स्टाब्लिश्ट की गई ठीके तो दिखिए यहाँ पर जो फ्रेंच की कोर्थे है ना तो एक तरीके से इनका ट्रेडिंग सेंटर ही था तो 1669 एडि में मसूली पतनम म वह हमने पढ़ दिया है अब हम questions करेंगे and questions के बीच में जो भी important points आएंगे उसे हम cover करेंगे so first question is in which year did Vascotigama land in Calicut Koji Kodhe तो कौन से year में Vascotigama ने land किया था Calicut में तो कौन से year में किया था 1498 में so option D is the correct answer right so देखे Portuguese थे ये पुर्टगाल से आई थे Vascotigama 1498 AD में इंडिया में और इन्होंने discover किया था new sea route to India किस ने discover किया वासकोटिगामा ने वासकोटिगामा की मृतियू कब हुई तो कोची 1524 में ठीक है कोची में हुई थी 1524 में और यह डाइट से रेटेटेट भी question आप से पूचा गया है इसलिए मैंने इसको यहां पर include किया है किनके मृतियू कब हुई थी 1524 में नेक्स है the first European to come to India वर पहला European कौन था जो इंडिया आए था तो पहला European कौन था और पॉर्टिग्योस थे पोर्टिगाली थे तो सबसे पहले कौन आय था पॉर्टिग्योस आय थे और जो इंपॉर्टेंट है उसमें फ्रेंच जो था सबसे लास में आय था वैसे तो स्विडिश का भी माना चाता है और मेंनली देखा जाहे तो फ्रेंच को यह जाता है तो घ्यान रखने है आपको नेक्स से देखे कि ऑॉर्टिगूगी वाटिग्योस लीडर अब पॉर्टिगूस लिडर्न ऑब ब्लूगवाटर पॉलिडेए लीडर ने इंट्रीट्यूच की थि तो किस ने किया था ब्ल ब्लू वाटर पॉलिसी और इस में अब्जेक्टिव वस्ट इस्टाबलिश्ट डॉमिनेंस इंडा इंडियन ओशन रिजन फंद पर्स्पेक्टिव ओफ बिजनस इंट्रस्ट तो बताया मैं था मैंने आपको कि इंडियन ओशन जो है उसमें पुरा अपना कब्जार करना चा यूसुफ आदल्षा के बीच में उसमें विनर कौन रहता है और गोवाग को यह जो रूलर होता है तो यूसुफ आदल्षा से गोवाग को कैप्चर कर लेता है कौन अल्बुकर तीक है प्रिटिश इस इंडिया कंपनी ने डिफीट किया था पॉर्टिगोस कभी कब किया तो देखे कौन से वर में किया था सो बैटल ऑफ सुवाली ठीक है तो इसको स्वैली भी कहा जाता है सुवाली भी कहा जाता है सुवाली एक विलेज नेयर दसुरnd सिथी तो यह एक विलेज होता है सुवाली सुरnd सिथी के पास तो यहीं पे होता है कौन सा बार बैटल ऑफ सुवाली का छी की जिरिया इस उ Mā Five Ready समी एक पॉइश के बीच में और ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हुआ था ओके next question is which of the following was the first fort built by the British East India Company in India British East India Company ने भारत में निमलिकित में से कौन सा पहला किला बनवाय था तो पहला कौन सा किला बनवाय था British East India Company में तो आपको ध्यान रखना है Fort St. George Fort St. George So option A is the correct answer Okay So Fort St. George is the first English later British forts in India founded in 1639-1640 की बीच में उसको बनवाय गया था at the coastal city of Madras the modern city of Chinnai Fort William कहां पे था तो ये कलकता में था ठीके तो first English fort कौन सा Fort St. George ये question भी आपसे पूछा गया है पूछा जाता है तो आपको ध्यान रखना है Next ने देखे In which year was Shri Lanka discovered by the Portuguese तो पूर्टगालियों ने श्रीलंका की खोज किस वर्ष की थी अब पूर्टगालियों ने श्रीलंका की खोज किस वर्ष की थी So option B is the correct answer 1505 में So देखे Shri Lanka was discovered by the Portuguese in 1505 तो Portuguese ने श्रीलंका को discovered किया था खोजा था कब 1505 में First contract between Shri Lanka and the Portuguese was established by Don Lorenzo Dalmeda in 1505 At the time of Shri Lanka was known by the name of Cylon और उस ताम Shri Lanka को Cylon नाम से जाना जाता था Okay and Portuguese जो थे वो accidentally पहुँच गये श्रीलंका के पास और after 12 years Portuguese established their trade settlement और 12 साल के बाद फिर उन्होंने वहाँ पर अपना trade settlement को Establish किया कहां पर Shri Lanka में तो यह बात और यह question आपको ध्यान रखने है Question number next is First East India Company भारत में पहली बार उपस्तित हुई थी In which year did the East India Company appear in India for the first time तो पहली बार कब उपस्तित हुई थी प्रॉपर वे में ठीक है तो कौन सरस्थान आता है तो हम लोग बढ़ते हैं 1608 so option D is the correct answer okay William Hawkins a representative of British East India Company Came to the Mughal Emperor Jahangir in 1608 AD Okay तो ध्यान रखना है आपको Question number next is The Battle of Bedara was fought between the British Army and the Dutch Army in The Battle of Bedara तो भी मैंने आपको बताया था Battle of Bedara Battle of Bedara Bedara बंगाल में तो यह जो battle हुआ था Between British Army and Dutch Army के बीच में यह कब हुआ था So यह हुआ था 1759 में So option A is the correct answer Right So battle हुआ था यह 1759-80 में Winner कौन था? British Army था After this war Dutch completely lost their activities in India Okay So ध्यान रखना है आपको Battle of Bedara 1759-1759 Next question is The first English factory set up on the bank of river in 1651 So 1651 में कौन सी नदी के किनारे English factory जो है वो set up की गई पहली बार तो कौन सी नदी के किनारे? हुगली नदी के किनारे So हुगली रिवर So option A is the correct answer Right So the first factory was established by the British in 1651 on the bank of हुगली रिवर अब यहां पर बात हो रही है आपकी factory establish करने की कौन सी रिवर पे? हुगली रिवर पे Traders used to run their work from here These traders were called factors अब यहां से जो trader थे वो अपना काम कर दे थे और इन traders को उस ताइम factors कहा जाता था क्या कहा जाता था? Factors Okay और वार्वार्वास इंडिस फैक्टरी वे थे थे वह थे वह इस वार्वार्वास में यहां पर store करके रपते थे ठीक है? तो कौन सी रिवर पर पहली factory established की तो हुगली रिवर पर Right Question number next is Where in India was the first French factory established? भारत में प्रथम फ्रांसी सी कार खाना कहां इस्थापित किया गया था? तो देखिए फ्रांसी सी कार खाना कहां established किया गया था? यह भी established किया गया था सूरत में So option A is the correct answer Question number next is चंदर नगर या चंदर नगर was a dash colony captured by the British Navy on 23rd March 1757 अब एक colony थी चंदर नगर नाम से जो British Navy ने capture करी थी 1757 में 23rd March को तो देखिए यह जो colony थी फ्रांसी सी किती फ्रेंच किती तो option D is the correct answer Right So चंदर नगर was a French colony captured by the British Navy on 23rd March 1757 British East India Company was led by Robert Clive and Royal Navy was led by Charles Watson Okay So British East India Company को उस ताम कौन led कर रहा था Robert Clive and Royal Navy was led by Charles Watson They bombarded and captured चंदर नगर in March 1757 अब यहां पर देखिए 1757 है तो आपको यहां आना चाहिए 1757 में कौन सा famous war हुआ था Battle of Blast ही हुआ था So modern history के जो कुछ important battles है East India Company से related उसे हम revise कर लेते हैं तो वैसे भी मैंने आपको battle वाला जो important history के battle से उसमें पढ़ाया हुआ है यहां पर बस हम फटाफट रिवाइस कर लेते हैं क्योंकि यहां पर हमारी date आई है 1757 सब्सक्राइब बैटल ऑफ प्लासी जो है प्लासी का युद्ध है यह 1757 में होता है बिट्विन रॉबर्ट क्लाइब वर्सेस बंगाल के नवाब सिराजुद दौला के बीच में इसके बीच में होता है रॉबर्ट क्लाइब वर्सेस नवाब ऑफ बंगाल सिराजुद दौला अब जो बिटिशर स्टेक्स इंडिया कपनी ती यह ट्रेड करते करते फिर इसने पूरे इंडिया पर राज करना शुरू कर दिया तो यह फिर कहां पर पहुंच गया बंगाल पहुंच गया ठीक है तो जो बंगाल के नवाब ते उसके साथ योद होता है बैटल ऑफ प्लासे का विनर कौन रहता है तो रॉबर्ट क्लाइब रहता है ओके सो देखिए आपसे क्वेशन यहां से पूछा जाता है वू वॉस्ट दवन हू लेट फांडेशन ऑप क्लाइब तो यह एक प्लाइब के प्रथम संदी और अभी हम आगे पढ़ेंगे इलाबाद की दूसरी संदी ठीक है तो अगर आपने देखिए हिस्ट्री के इंपॉर्टेन बैटल वीडियो नहीं देखा है तो वहां पर हमने उसको ट्रिक से गवर किया था तो आप उसको के बीच में होता है तो फ्रेंच इस इंडिया कंपनी और बिटिश इस इंडिया कंपनी के बीच में ठीक है और इसमें जीता कौन है तो इसमें जीता है ओविसली कौन जीता है इस इंडिया कंपनी जीती है बिटिश इस इंडिया कंपनी ओके तो यहीं से जो फ्रेंच होते तो यहां से भी आपका question पूछ लिया जाता है कभी कभी बैटल ऑफ वांडी वाश में लीडर कौन था ब्रिटिश आर्मी का तो आयर कौन थे आयर कूट तो इन्हें पूरी तरीके से कूट डाला फ्रेंच को ठीक है और लीडर कौन थे फ्रेंच की तरफ से तो काउंट डी ल सो देखे बैटल ऑफ बकसर भी एक इंपोर्टेंट वार है और यह होता है 1764 में जो ब्रिटिशर्स वर्सेस सुजा उद्दॉला जो उस तेम नवाब होते हैं अवत के मीर कासिम मोगल एंपरर शाह आलम जोती है देली के तो इनके बीच में वार होता है बकसर का विनर कौन से स्टाबलिश हो जाता है तो अंगरी जी से कमान किसने समाली थी बकसर के युद्ध में तो यहां से आपका कुशन पुछा जाता है कि जो ब्रिटिश आर्मीती उसके लीडर कौन पून लीट करे थे तो हैक्तर मुन्रो ते हैक्तर मुन्रो पर के सबादा है और इसके ती ये ती दूसरी संदी जो किसके बीच में होती है सुजा अधौला एंड क्लाइव के बीच में अब हम पढ़ते हैं next question कि पुर्टगाल इस इंडिया का थी तो इसका सेंटर कहा था तो इसका थ्यां रखना है ठीक है ब्रिटिश इस इस इंडिया कपनी का था तो यह और भी ट्रेट सेंटर थे और पोर्टगाल जो सबसे पहले भारत आए थे और सबसे लास्ट में भी गए पोर्टगाल ठीक है क्योंकि उन्होंने गोवा को कैप्चर कर लिया था तो गोवा बहुत टाइम बाद आजाद हुआ था पोर्टगालियों से इसलिए वहां प भी ट्रेट सेंटर थे जो हमने यहां पर देख लिया राइट तो आई होप यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा बहुत कुछ आपको इसमें सीखने को मिला होगा याद भी आपको हुआ होगा आपको बार-बार रिवाइस करते रहने क्योंकि इसमें डेट्स भी आपको मिलाइस क्धीए समें सिर embora टे ऐसमें प्रेंट的時候 2 scratch Juli